केंद्रीय मंत्री Kaushal Kishore पिछले कई सालों से नशा मुक्ति के लिए मुहिम चला रहे हैं। Mumbai में नशा मुक्ति के कार्यक्रम में बोलते हुए Kaushal Kishore भावुक हो उठे। इस दौरान उनका बेटे को खोने का दर्द भी बाहर आ गया। केंद्रीय मंत्री Kaushal Kishore ने कहा कि मैं सांसद हूं, मेरी पत्नी विधायक, लेकिन मैं अपने बेटे को नशे से नहीं बचा पाया, इसलिए सभी से अपील करता हूं कि नशे से दूर रहें।
ये लोगों को बताने के लिए एक सांसद, एक विधायक का लड़का अगर नशे की वजह से वो जिंदा नहीं रह सकता, उसकी डेथ हो सकती है, तो जनरल आदमी, आम आदमी अपने बच्चों को कैसे बचाएगा। इसलिए नशे के खिलाफ एक मुहिम है और हिंदुस्तान को नशा मुक्त बनाना है, क्योंकि नशा हमारे देश का नहीं है, नशा विदेश से आया है, चाहे वो शराब हो, चाहे वो तम्बाकू हो, चाहे वो स्मैक हो, चाहे वो ड्रग्स हो और चाहे अफीम हो। ये सारी चीज़ें हमारे विदे-, विदेशी हैं। एक साजिश के तहत हमारे देश के नौजवान पीढ़ी को नशे की दुनिया में ले जाया जाता है और नशा बेचने वाले खुद नशा नहीं करते, बल्कि वो कस्टमर बना करके पैसा पैदा करते हैं और हिंदुस्तान को कमज़ोर करना चाहते हैं।